मैं हूँ आपके साथ आयुश्मा और आपने लॉगिन किया है फिल्मी बीट अक्टर अरजुन रामपाल और उनकी पतनी मेहर ने 20 साल की शादी के बाद अलग होने का फैसला कर लिया है भले ही आज ही जोड़ी अलग होने जारी है लेकिन इन दोनों की लव स्टोरी बेहत खूबसूरत रही है महर और अरजुन की मलाकात मॉडलिंग के दौरान हुई थी ये वो वक्त था जब अरजुन मॉडलिंग की दुनिया में पहचान बना रहे थे और महर सूपर मॉडल थी महर को देखते ही अरजुन उन पर फिदा हो गए थे अरजुन रामपाल ने इंटर्वियू के दौरान बताया कि जब पहली बार वो राम पर चले तो उन्होंने उनके साथ राम फौक कर रही मॉडल महर का डर के मारे हाथ ठाम लिया था उन्होंने बताया था कि जब मैंने करियर की शुरुवात की तब महर मॉडलिंग इंडस्ट्री का सफल नाम बन गई थी अरजुने महर के बारे में इस बात कभी खुलासा किया कि जब वो हॉस्टल में रहते थे तो उनकी कमरे में महर का पोस्टर लगा हुआ था जिसे देखकर अरजुन कहा करते थे कि बीवी तो ऐसी होनी चाहिए अरजुन की ये बात आगे जाकर सच हुई और उन्होंने हॉस्टल की पोस्टर गर्ल यानी सूपर मॉडल महर से शादी रचाई महर मिस इंडिया भी रह चुकी है और फेमिना मिस इंडिया बनने के बाद ही महर ने मॉडलिंग करना शुरू कर दिया था अरजुन ने साल 1998 में महर जैसिया से शादी की और इनकी दो बेटिया मायरा और माहिका हैं अरजुन ने महर के लिए एक पेंट हाउस भी खरीदा था महर ने बताया कि ये उनकी जिंदगी के एक एमोशनल पलों में से एक पल था आपको बता दे कि अरजुन और महर के बीच पिछले कुछ सालों से अनबन की खबरे आती रही है कहा तो ये भी जा रहा था कि अरजुन की रितिकी एक्स वाइफ सुजेन खान से नजदी क्या बढ़ चुकी थी जो कि महर को बिलकुल मनजूर नहीं थी 2012 में रितिक और सुजेन का तलाख हो गया पिछले साल आदित गरवारे और रेणू चैनानी के प्री वेडिंग बैश में भी सुजेन और महर के जगड़े की खबरे तेज थी फिलहाल इस वीडियो में इतना ही टेलिवेशन और बॉलिवुद की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहे है फिल्मी बीट